आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है, यदि रूट तीन प्लस आयोटा बराबर ए प्लस आयोटा बी गुणा सी प्लस आयोटा डी, तब टेन इनवर्स बी बटा ए प्लस tan inverse D बटा सी का मान है। और यहाँ पर हमारे पास चार विकल्प दे रखे हैं, तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो हमें क्या बोला है, टेन इनवर्स बी बटा ए प्लस tan inverse D बटा सी का मान बताना है और रूट तीन प्लस आयोटा का मान इसके बराबर दे रखा है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इन दोनों को गुणा करूंगा और फिर दोनों जगह वास्तविक भाग और काल्पनिक भागों की तुलना करूंगा। तो रूट तीन प्लस आयोटा बराबर क्या हो जाएगा, इनका गुणा करूंगा तो ये आ जाएगा ए सी और आयोटा बी गुणा आयोटा डी क्या हो जाएगा, आयोटा स्क्वायर बी डी, और आयोटा की घात दो का मान होता है माइनस का एक, तो ये आ जाएगा माइनस का बी डी, ये तो वास्तविक भाग हो जाएगा। और प्लस आयोटा काल्पनिक भाग में क्या हो जाएगा, ए इंटू आयोटा डी, तो ये आ जाएगा ए गुणा D plus B into iota C, तो सॉरी आयोटा बी गुणा सी, तो ये आ जाएगा प्लस का आयोटा बी सी, और आयोटा कॉमन आ जाएगा तो प्लस का बी सी। अब वास्तविक और काल्पनिक भागों की तुलना करूंगा तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ए सी माइनस बी डी का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा रूट तीन, और A D plus B C का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा एक के बराबर। अब यहाँ पर इसका मान पूछा तो tan inverse A plus tan inverse B का फॉर्मूला लगा लूंगा तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, tan inverse A plus B, तो ऊपर तो आ जाएगा हमारे पास ए की जगह आ जाएगा बी बटा ए प्लस बी की जगह आ जाएगा डी बटा सी, बटा नीचे आ जाएगा वन माइनस ए गुणा बी, तो बी बटा ए गुणा डी बटा सी। अब यहाँ पर ए सी लघुत्तम आ जाएगा, ऊपर नीचे तो लघुत्तम से लघुत्तम कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स, ऊपर हमारे पास ए सी लघुत्तम आएगा तो ये आ जाएगा B C plus A D बटा नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा ए सी माइनस बी डी, नीचे आ जाएगा हमारे पास ए सी माइनस का बी डी। अब B A D plus B C या B C plus A D का मान एक है और ए सी माइनस बी डी का मान कितना है रूट तीन, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा टेन इनवर्स एक बटा रूट तीन, और टेन इनवर्स एक बटा रूट तीन हमारे पास कितना होता है पाई बटा छः, क्योंकि टेन तीस डिग्री का जो मान होता है वो एक बटा रूट तीन होता है। और अगर व्यापक हल लिखे तो हम जानते हैं कि टेन थीटा बराबर जब हमारे पास होता है टेन थीटा बराबर टेन अल्फा, तो जो थीटा का मान होता है वो क्या होता है एन पाई प्लस अल्फा, जहां पर जो एन होता है वो हमारे पास क्या होता है पूर्णांक होता है। तो यहां से हमारे पास क्या आ जाएगा टेन इनवर्स एक बटा रूट तीन बराबर थीटा, तो यहां से हमारे पास जो समीकरण प्राप्त हो जाएगी वो क्या आ जाएगी टेन थीटा बराबर एक बटा रूट तीन, और एक बटा रूट तीन मान होता है टेन पाई बटा छह का, तो हमारे पास समीकरण क्या व्यापक हल क्या आ जाएगा थीटा बराबर एन पाई प्लस पाई बटा छह, जहां पर एन क्या है पूर्णांक है। अब विकल्प चेक करूंगा एन पाई प्लस पाई बटा छह, जहां पर एन पूर्णांक है, ये हमारे पास विकल्प बी में दे रखा है, तो विकल्प बी हमारे पास सही विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।